सबसे पहले प्रणाम बगवान को इश्वर को और हमारे दर्शकों को बगवान के आशीरवाद है और दर्शकों का प्यार है बस यह दोनों हमारे साथ है तो इसलिए यह नामुम्किन मुम्किन हो गया है एक ही टीम के साथ सारे लोग रोज हम लोग मिल जूलकर आपको भी अस इसे ही चलता रहे, ऐसी आपकी दूआ है, हमको चाहिए और बगवान का शुवार चाहिए. इंट्रेस्टिगं तो रोजी आपको देखने मिलता है, अब है अजय बाई अजय देऊगन और बात है करते हैं, और एसा प्रयास करते हैं, कि रोज कुछ नया हम लोग दर्शकों को दे सकें, अभी अजय देऊगन जी और काजल का वेपिशोड देखेंगे टाना जी के अंद फिर वरून्दोन आ रहे हैं सिट डांसर के साथ और बहुत सारी आग एक बहुत बढ़ीया स्टोरी है एक चमतकारी अंगुटी तो रोज-रोज नहीं नहीं स्टोरी है और मुझे मालूम है कि पोपटलाल कि सादी के बारे में बहुत इंतजार है मुझे भी इंतजार है, मैं भी लड़की ढूंड रहा हूं, आप भी लड़की ढूंडी है, जब वो लड़की मिल जाएगे, हम लोगों का साधी हवस से खराएंगे, और दया बाभी अमदावाद की गलियों में खो गए है, हमारा हमको ढूंडे का प्रयास चालू है, वो भी यसे ही 3,000 एपिसोड जल्द हो जाए और उपरवाले का श्रीवाद बरकरार है, कोई आप से खराएंगे, तो एक याद असनों बहुत होता हूँगा, अपर आप के लिए कोई एक मेमरेबल अगर कोई एपिसोड रहा हुसते है, नहीं, इधर तो रोज नयानया मेमरी है, इ आपने सवाल पहली बार पुचा, किसी ने पहली बार पुचा तो आप है, नहीं, बहुत सारी गटना है, अकसर जब ऐसा कुछ मुकाम हासिल होता है तो पहला एपिसोड में याद करता हूँ, जब हम लोग सब नहीं थे, हमने किसी ने नहीं सोचा था कि इतना बड़ा प्य प्यार मिलना वो सबसे बड़ी बात होती है, तो ये दर्शक को का जो प्यार मिला है, जो करोडों रुपिया देके भी नहीं मिलता है, तो वो एक सबसे बड़ी मेरे लिए यादगार चाहिए तारक में तक उल्टा से समा के साथ, और बाकी तो रोज हम लोग परिवार की त करता है, शाधिया उती रहती है, सबके गर में बच्चे आजए रहते हैं, जो कुछ साहरी सुनाएंगे, सबसे बात हैं, नहीं रिबस, बहुत धन्योद आप लोगं का, आप लोगं का जो साथ प्यार जो है जननता का, ऐसे हम लोगं को बना रहे. और बस यह 29 तो एक चोटा सांख मात्र है और क्या है अभी तो इसके आगे बहुत सारे शून में लग ले है ऑवीटा कविटा ये सबता बोल चुके था आपको इजर कविटा बोल एक बूला है क्ति, मेट पंक्ति भोलूगा है कि न महतबौर 28 है, न 29 यह 3,000 है है महतबुर सिर्फ जन्था का प्यार है सिख करहे है सिखर करूंझ है भार भार भभाय ओणा है भार हMoreण भार? भभार हम अओए थाइक तेंड अधिवर का प्यार पर है आश्विरवाद रहे और हम साड़ी तुमारमी दूर्ट्ला पर हुग है तिम यह इसात में काम करते रहे, वही में बगवान को ब्रातना करता हूं, सब अपने तनमन से तंदूरश्त रहे, और जो फैमिली कोमेडी है, हम कभी भी वो सब लोग अपने बचों के साथ परिवार में, दादा जी, पोते के साथ और सब मुल्खे मिलते जुलते रहे, वो ह हमारे राइटर को भी प्रेर्णा दे चरह है हमारे डिरेक्टर भी हड्ली को टेलिविजन इंडेस्ट्री में इसा डिरेक्टर होगा कि जिनों ने इतने एपिसोड किये होंगे तो हमारे अर्षद भाई, मालो भाई पूरी प्रोडक्शन टीम मेरे स्थोड़ भाई, लाइपमें और सारे लोग अबी इस सुन्वेरे मोके डर शाहिलेजी का अपकुछ अबशिक कुछी की बात है का ने जीए आपकुछी की बात है पांच और वाज़ार नुट से क्या है बस काम करेंगे इसके खतम होते शीन करेंगे पिछले 12 साल से आसेद बाना हमको कर्म योगी बना दिया है हमको काम के लाव और कुछ सूचता है ना कुछ दिखता है सुबह उठते थेला लेकर निकल पड़ते हैं शूटिंग पर आते पूरा दिन 12 गंड़ा शूटिंग करते हैं आपस घर जाते हैं सुबह होटी है शाम होती है जिन्दगी युँ ही तमाम होती है तमाम होती है ने बहुत ही दर्शुको का बहुत बहुत हम झetना शुकरी अदा करें उतना कम है लगातार यह 12 साल चल रहा है बहुत बहुत बड़ी बात है, मतलब ये वाक़े में भगवान की बहुत बड़ी कुरुपा है हम सब के, कि जहां शोज, कोई-कोई शोज दो महिना, तीन महिना, कोई-कोई तो एक महिना में बंद हो जाता है, बारवे साल में भी, अब पिछले हफते, आइटिंग, नमबर थ्री पे थे, नमबर थ्री पे था, पिछले टॉप पाय में तो हम ही पीछे हमेशा से, यह वाकई में भगवान की बहुत बड़ी कुरुपा है, मैं तो अपने गुरू परमभुजे प्रमुक स्वाई महराज, महान स्वाज का उपकार मानूगा, भगवान स्वामे जाना का उपकार मानूगा, कि सबसे बड़ी बात की बारा साल तक हम सब को तंदुरस्त रखा, ताकि हम सब ये बारा बारा गंटा काम करके लोगों को हसा सके हैं। क्या पेचंत नहीं कि मेरो को ? ये देखो जैसे मेरे पास में गड़े, ये दिलिव जोशी जी है, ये चालाल करों करते हैं। इन्होंने बोला को आके खड़े ले इधर, इन्होंने जैसे। तो ये इश्वर का आशिरवात है, हम दोनों ही बोल रहे है, मैं शहलेश लोड़ा, इदिलीब दोशी, कि मैं मासर उस्वति और बाला सत्री जी का भक्त हूं, हम सब हमारे इश्वर को यही प्राथना करते हैं, कि हमें ऐसी ही बस तंदुरुस्ति दे, स्वास्त दे और ऐसी ह स्क्रीन पे नजर आती है, प्रोजेक्ट होती है और इसलिए तो लोगों को जब हम एंजोई करेंगे, तब को लोग एंजोई कर पाएंगे, वैसे भी एक दूसे कंपनी बहुत एंजोई करते हैं, बड़ा मजा आता है, हम साथ में बैठते हैं, तो बढ़ी हसी मजाग चलत अज पाए थे यहां पर यह, मैं, गोली जो था हम इतने इतने से थे आज 12 साल हो गए हमको यहां पर तो एक वो फीलिंग है कि अर कहां थे, कहां से हमने कहां आप लोगों ने हमें पहुचाया है, तो इस अल बिकॉस अप लोगों की वज़े से, अगर आप नहीं होते हैं, तो दिल से आप लोगों का शुक्रिया, कितनी भी बार करें उतना कम है, मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि जितना आप लोगों ने प्यार दिया है आज तक हमें, बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपको और भी नहीं कर पाँगा, एक रिक्वेस्ट और एक प्लीज ब और आपकी जो अब यह आदत लग गई है तारक मेदा देखने के लिए, वो हमेशा ऐसी आदत रहे और यह आदत बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, आपको हमारी आदत लगी है, हमें आपकी आदत लगी है कि हम रोज 8.30 बजे आपके घर पर आपको हसाएं, तो यह आदत हमें भी लग चुकी है, आपको भी लग चुकी है, तो यह आदत को ऐसे ही बरकरार रखिये, और सालों साल हमें प्यार देते रहिए, और आपको हसाते रहेंगे, तो काफी खुशी की बात है, मुझे भी पता नी चला कि कब इतना फासला में तैक कर चुका हूं, तो क काफी खुशी की बात है, और केरेटर की बात की जाये तो टपू एक काफी अच्छा शरारति, मस्तिकोर, संसकारी अभी तो हम बहुत जादा ही खुश है लेकिन मैं मैं स्पेशली खुशी से जादा भी बहुत इमोशनल हो चुका हूं क्योंकि यह इतने साल हो गए लेकिन अफ फिर भी वही प्यार बरकरार कर रहे हो और इतना साल से हमें प्यार दे रहे हो तो उसके लिए थांक्यू के अलाबा थांक्यू भी चोटा वड हो गया है अब तो सारा प्यार मिल रहा है आप सब लोगों का तो सच में थांक्यू जो है वो बहुत छोटा सा वोड है आई थिंक थांक्यू नहीं बोलना चाहिए आप लोगों को आप लोग जितना प्यार देते हो हम लोग उतना प्यार रिटर्न आपको नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं तो आप वह बढ़ता ही जाए बढ़ता ही जाए और इस शो के साथ हम सब लोग भी ग्रो करें शरारती, मस्तिकोर, संसकारी, सीधा साधा, बोला बाला, जो बोलो सब है टपू, मस्ति भी करता है, मस्ति के डाइम पे, संसकारी, बेटा भी है, पोता भी है, तो ये क्यारेटर करने में काफी मज़ा आता है, क्योंकि रोज ना रोज कुछ नया करने मिलता है, क्यारेटर को तो बbook भोल नहीं सपकते लेकिन जब छोटें थेटी था पता नहीं था क्या करना है क्या नहीं से लाइन सब् Ellis लेके तो अपे बहुतenne मिला अपने लोको डेवल्प करने मिला है उतने जो हमारे kommtने महान है अग तो चीज का फाइदा हमें मिला, लोग जाते हैं पैसे दे के सीखने के लिए यहां पर हमें फ्री में सीखने मिला, तो as an actor अपने आपको डेवलप करने का मौका भी मिला और एक कुछ का कारेक्टर सेट करने के लिए भी चांस मिला, हमें मुझे तो कारेक्टर का इंडेप्थ मालूम पड़ा है कि गोगी यह सिटुवेशन में क्या करेगा, तो वो मुझे सीखने मिला है, क्योंकि बच्पन में मैं तो सबसे ज़्यादा चोटा था, तो मुझे इतना समझ नहीं था, आक्टिंग के बारे में, या किसी चीज के बारे में, कोई इंटर्व्यू देने भी नहीं आता था मुझे, लेकिन यहां पर एक ऐसा माहौल बन जाता है, यहां पर लोग हमें ऐसा, यह हमने नहीं सीखा है, यह हम अपने आप डेवलप नह हो सकते है, कोई बीजन अपने हाफ डेवलप नहीं होता है, यह किसी से सीखता है, और उससे इंफ्लूएंस होता है, हाँ पर दिलिप सर है, सेलेश सर है, मंदार अंकल है, मेरे पापा जो प्ले करते है, एवरीवन, मैं सब का नाम लोंगा, क्योंकि सब के वज़े से हम सीख पाते हैं कुछ, जैसे मैं आपको बताया है कि मैंने अभी-भी जॉइन किया है, तो कोशिश कर रही हूँ अपने कारेक्टर को अच्छे से निभाने की, और खुशी इस बात किये है, के मेरी उस कोशिश को मेरे जो प्यारे वेल विशोज है, फैंस मैं नहीं बोलती हूँ, जो लोग मुझे मेरी कोशिश को अप्रिशियेट कर रहे है, तो उससे मुझे और भी करिज मिलता है, कि हां मैं और भी अच्छा परफॉर्म कर सकती हूँ, और सोनु की बात करें तो बहुत बबली है, माबाप की बहुत लाडली है, अपने आई बाबा की, तो बस अपने आ बहुत जादा मतलब बता नहीं सकते हैं, तो बस ऐसे ही अपना प्यार हम सब बनाए रखना, एक्छलि जतना भी हम कहा है, अथना कम ही होता है, हम ऐसा आपको लगता हुआ कि हम से बोलने के लिए बोल रहे हैं कि जितना बोल अपना कम है लेकिन सच्छी मैं, जितना भी करेंगे, क्योंकि ये जो बाकी के जो एपेसोड है हम सब पूरी टीम तारगमेदर की टीम आपको वादा करती है कि हर एक जन का सीन जबी भी होगा, बात बहुत बहुत, हम लोग बहुत एंजोई करते हैं और अक्सर ऐसा होता है इसे कोमल मैम बुलाते है मुझे रॉशन मैम बुलाते हैं तो होते हैं अपने टीम में से तो होते ही है अपने टीम में से बहुत लोगों के होते हैं इसे गुफ-प्स की इनको बोल देते हैं कॉमल मैं और मुझे रॉशन मैं और और उडियन्स भी बिकोज देट स्वाइट इतना प्यार करते हमसे कि वो हमारा नाम हो जाते उनको से हम लोग हम लोगों को बुला रहे हैं मुझे रॉशन मैं बोले तो भी मैं हाई भूल दो यह सो तो हर दिल ने हर दिन हम लोग बहुत मस्ती करते हैं अंस्क्रीन भी बहुत मस्ती होती है इस इस नोट फैर हाँ थेल्व यह में यह ज़िए प्र चूज वान में में मुझे एक ध्यान है कि एक बार साप का कुछ एपिसोड में कुई साफ यूज है तो अमित मतलब चंपक चाचा ने बभीत बभीता पीछे चंपल लेके दौडड़ी ऐसा पुरा हो रहा था इतनी हासी आरी थी क्योंकि आमित सबसे नौटी सेट पर सबसे ज़दा मस्ती वही करता है मुझे एक बर मैंने इसको से दंडे से मार दिया था तो तन्न आवा जाई तो दिलिप जी ने बोरा हरे जैनी उस जैसे हम लोग एक दूसरे के लिये बने हैं जैसे कोई कहता है कि ऐसा लगता नहीं है कि आप सीरियल के है ऐसा लगता है कि आप एक्चल में पड़ोसी है आप एक्चल में पामिली है तो वह फिलिंग हम लोगों में है वो केमिस्ट्री है हम लोगों में जैसे असे जी ने ब आप इसी तरह से हमें प्यार देते रहिए, इसी तरह से ब्लेसिंग दीजे, बहुत ज़रूरी है, ये पूरा 2,900 और इसके आगे जो होने वाले है, इस सफर में आपका बहुत बड़ा हाथ है, थांक यू सो मुच, आप है तो हम है, आपके बिनाम कुछ भी नहीं है, ऐसे कर देते रहिए, गल प्यों तो सकिलिम अपको.